नमस्कार दोस्तों, ये वीडियो है 10 पॉइंट्स के बारे में जिसे आप जानकर जान पाएंगे कि वेट लॉस सर्जरीज या इंट्रागैस्ट्रिक बलून्स आपके वेट लॉस के लिए क्यों ज़रूरी हैं। ये हर एक के लिए ज़रूरी नहीं है, लेकिन अगर आपका BMI 32.5 से ज़्यादा है या 27.5 से ज़्यादा है और आपको साथ में डायबिटीज़ या कोई और कोमॉर्बिडिटी जो motapa से जुड़ी हुई है ऐसा कुछ है, तब आपके लिए ये प्रोसीजर्स ज़रूरी बन जाते हैं। नंबर 1, जब एक लिमिट से ज़्यादा वेट हो जाए तो हमारी बॉडी 5 या 10% से ज़्यादा वेट लॉस नहीं कर पाती। इवन 10% वेट लॉस करना भी बहुत मुश्किल है और उसे मेंटेन करना भी मुश्किल है। सो अगर आपका वेट उससे ज़्यादा है तो आपको कुछ ऐसा करना पड़ेगा जो कि एक नेचर के अगेंस्ट हो, जिसे बॉडी रेजिस्ट ना कर पाए। नंबर 2, जैसे जैसे आप वेट लॉस करते जाते हैं बॉडी अपना बेजल मेटाबॉलिक रेट ही कम कर देती है, यानी कि वो एनर्जी जो आपकी बॉडी रूटीन एक्टिविटी में लगाती है, जैसे कि दिल का धड़कना, आपकी रेस्पिरेशन, इन सब का एनर्जी एक्सपेंडिचर कम हो जाता है और इसीलिए फर्दर वेट लॉस करना मुश्किल हो जाता है। नंबर 3, जैसे ही आप अपने वेट लॉस के प्लेट्यू को हिट करते हैं आपका एफर्ट कोई रंग नहीं दिखा रहा होता, आप फर्दर एफर्ट से वेट नहीं कम कर पाते, तो उसके बाद आपका एफर्ट में मन नहीं लगता, आप उससे टायर्ड फील करते हैं और इसलिए भी आपकी बॉडी आपको मजबूर करती है कि आप अपनी एक्सरसाइज या डाइटिंग को चीट करें और अपना वेट जो है वो रीगेन होने लगता है। नंबर 4, बॉडी ये मानती है कि जो आपका हाईएस्ट वेट है वही आपका नॉर्मल वेट है और जैसे ही आप वेट लॉस करना शुरू करते हैं बॉडी के बहुत सारे हार्मोन्स चेंज होते हैं, वो अवेयर हो जाती है कि आपका किसी कारण वेट लॉस हो रहा है और वो हर वो मुमकिन कोशिश करती है कि वो आपको वापस अपने वेट तक ले आए। नंबर 5, जब ये वापस वेट रीगेन होना शुरू होता है तो यूजुअली जो आपको इनिशियल वेट है ये उससे ओवरशूट कर जाता है, यानी कि अगर आपने 100 kg पे वेट लॉस शुरू किया, 90 kg तक आए, जब आप वेट रीगेन करेंगे बॉडी आपको वापस पुल करेगी तो आप अपना इनिशियल वेट भी ओवरशूट कर जाएंगे, यानी कि 100 से जो लॉस होना शुरू हुआ था हो सकता है कि एंड रिजल्ट आपका 102 या 105 हो। नंबर 6, रिसर्च ये प्रूव करती है कि 90 to 95% of the people वो अपना 5 से 10% से ज़्यादा वेट लॉस नहीं कर पाते because of all the reasons जो हमने आपको बताए हैं। नंबर 7, रिसर्च ये भी प्रूव करती है कि लगभग 90 to 95% of the people जो अपना एक्सेसिव वेट लूज कर लेते हैं वो अगेन इसे रीगेन भी कर लेते हैं, यानी कि सक्सेस का रेट बहुत ही कम है। नंबर 8, जो डाइटिंग या एक्सरसाइज है ये बेसिकली हम एक तरीके से बॉडी के नॉर्मल फिनोमिना के अगेंस्ट जाकर करते हैं। बॉडी मानती है कि आपका एक रेगुलर एक्टिविटी और एक रेगुलर डाइटरी पैटर्न है जिसे हम ब्रेक करके उसे एक एक्सेसिव एबनॉर्मल पैटर्न में लेने जाना चाहते हैं, जिसे बॉडी बहुत ज़ोर से रेजिस्ट करती है। नंबर 9, जितना आप बॉडी को एबनॉर्मल एक्टिविटीज़ में लेकर जाएंगे, अपने डेली रूटीन से हटेंगे, उतना ही ये कम इफेक्टिव होगा because आप ये एबनॉर्मल पैटर्न को बहुत ज़्यादा देर फॉलो नहीं कर पाते। हम लोग ये मान के चलते हैं कि हम कुछ महीनों में अपने टारगेट वेट पे आ जाएंगे और उसके बाद हम नॉर्मल एक्टिविटी या नॉर्मल लाइफ में वापस आ पाएंगे because हम उस समय तक नॉर्मल हो जाएंगे, लेकिन ऐसा नहीं होता। जैसे जैसे आप अपना टारगेट अचीव करते हैं आप अपने इस एक्स्ट्रा एफर्ट को टॉलरेट नहीं कर पाते, इतना उसे टाइम नहीं दे पाते और धीरे धीरे आप नॉर्मल लाइफ की तरफ वापस आते जाते हैं और अपना वेट रीगेन करते जाते हैं। नंबर 10, ये जो प्रोसीजर्स हैं जैसे कि वेट लॉस सर्जरीज या इंट्रागैस्ट्रिक बलून्स, ये आपको अगेंस्ट the nature जाकर एक फोर्स्ड वेट लॉस करवाते हैं। इनसे आप नंबर 1 उतना वेट लॉस कर पाएंगे जितना कि आपको बॉडी को चाहिए और नंबर 2 उसे मेंटेन भी कर पाएंगे। सो I hope कि वीडियो देखकर आपको आइडिया लगा होगा कि ये प्रोसीजर्स क्यों ज़रूरी हैं, इसके बिना ये वेट लॉस क्यों अचीव नहीं हो पाता और अब कैसे आप इन प्रोसीजर्स के करवाकर अपने नॉर्मल वेट की तरफ वापस आ सकते हैं।